हेलो दोस्तों, civil wale here YouTube channel में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बिल्डिंग मटेरियल एंड कंस्ट्रक्शन के आ, उसके अंदर जो टॉपिक है brick, उसके 20 ऐसे क्वेश्चन जो sscje या किसी भी Junior engineer एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। ठीक है, तो इसकी शुरुआत करते हैं। ठीक है, एक एक करके पढ़ते हैं इनको। पहला क्वेश्चन है the state में, हाँ एक सेकेंड, हाँ ठीक है, the standard size of a modular brick is. ठीक है, brick का साइज पूछा है। Brick का साइज क्या होता है स्टैंडर्ड, 19 centimetre into 9 centimetre into 9 centimetre. ठीक है, ये होता है, ये एक brick की इमेज है। ठीक है, इसका साइज होता है 19 centimetre into 9 centimetre into 9 centimetre. ठीक है, 19 सेंटीमीटर क्या है इसमें, इसकी लेंथ ये 19 सेंटीमीटर। ठीक है, और ये होगी इसकी विड्थ 9 सेंटीमीटर, ये इसकी हाइट होगी 9 सेंटीमीटर, ये हो गया इसमें साइज इसका। ठीक है, अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है the water absorption for good brick should not be more than. ठीक है, इसने बोला है कि जो एक अच्छी brick होती है जो कंस्ट्रक्शन में यूज़ करते हैं उसका वाटर एब्जॉर्प्शन कितना होना चाहिए। ठीक है, या किससे कम नहीं होना चाहिए। ठीक है, 15% ऑफ इट्स ड्राई वेट। कोई भी brick जो यूज हो रही है एक अच्छी brick, उसका वाटर एब्जॉर्प्शन जो है 15% ऑफ इट्स ड्राई वेट। ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इससे ज़्यादा अगर पानी एब्जॉर्ब करती है brick 15% से ज़्यादा, तो उसका मतलब वो अच्छी क्वालिटी की नहीं है। ठीक है, sscje 2012 में आया हुआ क्वेश्चन है ये। इसका आंसर हो गया फर्स्ट, 15% ऑफ इट्स ड्राई वेट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the plasticity to the mould brick in suitable shape is contributed by. ठीक है, पूछा है कि प्लास्टिसिटी जो आती है brick में वो किसकी वजह से आती है, प्लास्टिसिटी। ठीक है, प्लास्टिसिटी आती है एल्यूमिना की वजह से। Brick किस किस से मिलकर बनती है, जो brick अर्थ में क्या क्या इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उसमें होता है सिलिका। ठीक है, सिलिका होता है, दूसरा होता है alumina, lime, iron of oxide और एक मैग्नीशिया, ये होते हैं। ठीक है, अब सबका अलग अलग फंक्शन है। जैसे सिलिका शेप प्रोवाइड करता है, जो brick की जो अच्छी शेप आती है वो इसकी वजह से आती है, सिलिका की वजह से। ठीक है, और प्लास्टिक, अब बात करते हैं प्लास्टिसिटी किसकी वजह से आती है। प्लास्टिसिटी, तो प्लास्टिसिटी जो है एल्यूमिना की वजह से आती है, तो उसका ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट है। ठीक है, sscje 2013 में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
The crushing strength of first class bricks should not be less than, ठीक है, फर्स्ट क्लास brick की क्रशिंग, क्रशिंग स्ट्रेंथ पूछा है, ठीक है, कितने से कम नहीं होनी चाहिए, तो ये इसका आंसर नंबर टू हो जाएगा, हंड्रेड के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए। वैसे होती तो वन जीरो, एक सेकेंड, ठीक है, तो हंड्रेड के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए। और अगर न्यूटन में बात करें तो होती है टेन न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है। वैसे फर्स्ट क्लास brick की जो क्रशिंग या कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है वो टेन पॉइंट फाइव होती है, ten point five newton पर एम एम स्क्वायर। ये होगी न्यूटन में, ये होगी के जी में, के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the indentation provided in the brick is called, ठीक है, brick के ऊपर जो एक वो बना होता है, ये एक brick है, मैंने एक brick का वो बनाया है ये, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे बना होता है एक ट्रेंच सा छोटा सा गड्ढा टाइप का, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं frog. The indentation provided in the brick is called frog, ठीक है, sscje 2017 में आया हुआ है। इसके और फ्रॉग के डायमेंशंस क्या होते हैं, ठीक है, फ्रॉग के डायमेंशन होते हैं ten into four into one, ये सेंटीमीटर में है, ठीक है, ten centimetre, four centimetre, one centimetre. Ten centimetre ये लेंथ हो जाएगी, फोर सेंटीमीटर इसकी हाइट हो जाएगी और फोर सेंटीमीटर विड्थ हो जाएगी एंड वन सेंटीमीटर इसकी हाइट हो जाएगी, ठीक है, फ्रॉक की। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The water absorption for first class brick after twenty four hours of immersion in water should not exceed of self weight of brick, ठीक है, फर्स्ट क्लास brick को अगर चौबीस घंटे के लिए पानी में रखते हैं तो कितना वाटर उसको एब्जॉर्ब करना चाहिए, ठीक है, चौबीस घंटे में, तो चौबीस घंटे में उसको ट्वेंटी परसेंट वाटर एब्जॉर्ब करना चाहिए उसके ड्राई वेट से, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं करना चाहिए, ठीक है। sscje 2014 में आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The compressive strength of a common building brick should not be less than, ठीक है, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ जो होती है एक अच्छी brick की जो बिल्डिंग में यूज हो रही है कंस्ट्रक्शन में, ठीक है, उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो three point five newton पर एम एम स्क्वायर से कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। Next, Clay bricks are made of earth having, ठीक है, ऑप्शन है ten to twenty percent silica and thirty to seventy percent alumina, ये गलत है, ठीक है। Thirty five to seventy percent silica and ten to twenty percent alumina, ठीक है, ये सही है, ठीक है। सिलिका होता है, ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग आंसर देंगे इसमें, ये सही है, ठीक है। वैसे सिलिका जो है फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट होता है सिलिका में, फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, ठीक है। एंड एलुमिना होता है बीस से तीस परसेंट, ठीक है। लेकिन इसमें ये दिया है तो इसके बीच में रेंज पड़ रही है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। The crushing strength of a first class brick is, first class brick की क्रशिंग स्ट्रेंथ कितनी होती है? Ten point five newton per M M square, ठीक है। ये क्वेश्चन पहले भी रिपीट हो चुका है, ठीक है। पिछली बार था केजी में, केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में, हंड्रेड के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर था, पूछा था कि इतने से कम नहीं होनी चाहिए फर्स्ट क्लास brick की स्ट्रेंथ, कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ठीक है। इस बार पूछा कि एग्जैक्ट कितनी होती है, तो ten point five newton per M M square. Next question पे चलते हैं। ये क्वेश्चन अच्छा है। The number of standard bricks in one cubic metre of brick masonry is, ठीक है, वन क्यूबिक मीटर के अंदर कितनी brick आएंगी, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका सिंपल आंसर है फिफ्टी, फाइव हंड्रेड ब्रिक्स आएंगी, ठीक है। फाइव हंड्रेड brick कैसे आएंगी, ठीक है, ये देखो brick का नॉमिनल साइज होता है twenty into ten into ten centimetre, ठीक है। वॉल्यूम ऑफ वन brick, एक brick की वॉल्यूम निकाल ली हमने, ठीक है, point two into point one into point one metre cube में, ठीक है। वॉल्यूम निकाल लिया एक brick का, मीटर क्यूब में निकाल लिया हमने, तो वन मीटर क्यूब में हमको निकालनी है कितनी brick आएंगी, ठीक है। तो वन डिवाइडेड बाई एक brick का वॉल्यूम, तो इसको सॉल्व करने के बाद आ गया फाइव हंड्रेड ब्रिक्स, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। A layer of dry bricks put below the foundation concrete in case of soft soil is called, ठीक है, उसे कहते हैं सोलिंग। जो फाउंडेशन जहाँ पे सॉइल सॉफ्ट होती है वहाँ पे एक लेयर जो है brick की बिछा देते हैं, उसको सोलिंग कहते हैं, ठीक है। sscje दो हज़ार सत्रह में आया हुआ है ये भी। Question number twelve, hollow bricks are generally used with the purpose, ठीक है, होलो ब्रिक्स किस पर्पज के लिए यूज की जाती है? होलो brick जो यूज की जाती हैं, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट है इसका, प्रोवाइडिंग इंसुलेशन अगेंस्ट हीट, ठीक है, ये भी sscje दो हज़ार सत्रह में आया हुआ है। इसका आंसर हो जाएगा प्रोवाइडिंग इंसुलेशन अगेंस्ट हीट, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the shape of brick gets deform due to rain rain water falling on hot brick, ठीक है, the defect is known as. इसने पूछा है कि जो गर्म BRICS निकलती हैं उसमें से, किल में से, और अचानक से उन पर जो है बारिश पड़ जाए, ठीक है, रेन वाटर, तो brick अभी गर्म है, ठीक है, अभी अभी निकली है उसमें से, किन में से, तो एकदम से बारिश पड़ जाएगी तो उनमें क्या आ जाएगा, डिफेक्ट आ जाएगा। उस डिफेक्ट का नाम पूछा गया है, तो उसका नाम है चप्स, ठीक है। Next, the operation of removal of impurities of clay adhering to iron ore is known as, ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा थर्ड, ड्रेसिंग, ठीक है। Next question, which of the following statement is correct, ठीक है, चार स्टेटमेंट दे रखी है, इनमें से एक करेक्ट है, हमको पढ़ के बताना है कौन सी करेक्ट है, ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो है ऑप्शन नंबर टू की, excess of alumina in the clay makes the brick cracked and warped on drying, ठीक है। एलुमिना अगर एक्सेस हो जाएगा brick में तो क्या होगा, तो brick में क्रैक पड़ जाएँगे एंड वार्प, ठीक है। वार्प का मतलब होता है brick में जो है शेप उसका ट्विस्ट हो जाना या एक तरह से शेप शेप खराब हो जाना, ठीक है। और क्रैक का मतलब तो समझ गए आप। नेक्स्ट चलते हैं, the percentage of alumina in good brick clay should be, ठीक है, एलुमिना का परसेंटेज पूछा है तो एलुमिना का परसेंटेज होता है बीस से तीस परसेंट, ठीक है। जो जो brick जिससे बनती है बनती है वो होती है silica, alumina, lime, iron of oxide and magnesia, ठीक है। सिलिका होता है पचास से साठ परसेंट एंड एलुमिना होता है बीस से तीस परसेंट जो मैं पूछा है क्वेश्चन में। लाइम पाँच परसेंट होता है, ठीक है। आयरन ऑफ ऑक्साइड तो कम होता है, एक परसेंट होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं, which of the following imparts red colour to the brick, ठीक है। रेड कलर किसकी वजह से आता है brick में, आयरन ऑफ ऑक्साइड की वजह से आता है, ठीक है। S S C J E दो हज़ार सत्रह में आया हुआ है। नेक्स्ट है, which of the following is good for making brick, ठीक है। क्वेश्चन क्या है, सिल्टेड सॉइल या वेदर्ड सॉइल या सॉइल या नन ऑफ the above, ठीक है। तो इसमें इसका जो सही आंसर वो है option number two, weathered soil, ठीक है। वेदर्ड सॉइल मतलब जो जैसे वेदर के बाद, जैसे बरसात के बाद जो सॉइल आती है वो वाली, उससे उसे कहते हैं वेदर्ड सॉइल, ठीक है। वो सबसे अच्छी होती है brick बनाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, the nominal size of the modular brick is, ठीक है, नॉमिनल साइज पूछा है तो नॉमिनल साइज होता है two hundred M M into one hundred M M into one hundred M M, ठीक है। एक होता है नॉमिनल साइज एक होता है स्टैंडर्ड साइज, स्टैंडर्ड साइज तो one ninety M M into ninety M M into ninety M M ये होता है। नॉमिनल साइज हो गया। नॉमिनल साइज होता है जो मोटार के साथ ले लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। The main function of alumina in brick earth is, ठीक है, एलुमिना का मेन फंक्शन क्या होता है? एलुमिना का मेन फंक्शन होता है टू इम्पार्ट प्लास्टिसिटी, ठीक है। प्लास्टिसिटी जो आती है जिसकी वजह से अच्छी शेप आ जाती है brick की, आ, कैसे भी उसको किसी भी शेप में मोल्ड कर सकते हैं, प्लास्टिसिटी की वजह से होता है वो। उसे कौन प्रोवाइड करता है? एलुमिना, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, sscje 2015 में आया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे 20 क्वेश्चन जो है खत्म हो गए, ठीक है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो civil wale here YouTube channel को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर देना अगर पसंद आई हो तो। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।